कि ध्यान के समय मन में बहुत भटकाव होता है उस भटकाव को हम कैसे शांत करें जो इधर उधर भागता रहता है दिन भर की दिन चर्या में या कई भी बात पर उसको कैसे हम समझा लें कैसे समझाएं कैसे एक और एक आग्रिश्ट जी हा ये बढ़ी बहतो पूर्ण बात है ध्यान में पहले क्या होता है इनने समझना है विगिन्यस को कि ध्यान का मतलब यह नहीं reject आपको विचार आएंगे ही नहीं ध्यान करते समय विचार तो आते ही रहेंगे इसलिए उनको उसकी चिंता ही नहीं करता है सिर्फ विचारों को आने दे और जाने दे और तूरंद ध्यान दे अपनी सासों की उपर जो सासे निरंतर चलती ही रहती है अपने आप चलने वाली ये सासे ये निसर्ग का नियम ही है हमारा शरीर जैसे ही हम अपने आप ध्यान देते हैं इन सासों को तरफ तो धीरे धीरे विचार कम होने लगते हैं This is the arrangement our body has, automatic हमें सिर्फ उस विचारों में involved नहीं होना है होता क्या है, जब नए नए ध्यान करते हैं या कुछ दिनों के बाद भी ये आदत जो है विचारों में डूब जाने की या विचारों में ही अटकने की वो जल्दी जाती नहीं है बस उन्हें यही ध्यान में रखना है कि विचारों को आते हैं तो आने दो हमें सिर्फ सांसों की तरफ ध्यान देना है विचार तो आते ही रहेंगे शुरू कर दिया ध्यान, विचार आ गए तूरंत उनको आने दो, जाने दो और फिर ध्यान दे अपनी सांसों की तरफ फिर विचार आता है फिर उसे आने दो जाने दो और तूरन ध्यान दे अपनी सांसों की तरफ यही करते रहना है यही तो ध्यान है